सब्सक्राइब टू न्यूटेक एंटेटेन्मेंट यूटूब चैनल, बैल आइकोन पे क्लिक करें और लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखें मूर्गी पालन वेवसाई एक ऐसा वेवसाई है जो आपकी आये का अतिरिक साधन बन सकता है बहुत कम लागत से शुरू होने वाला ये वेवसाई लाखों करोड़ों का मुनाफ़ा दे सकता है इसमें शैशनिक, योगिता और पुंजी से अधिक अनुभव और मेहनत की दरकरार होती है आज के समय में बेरोजगार युवा मुर्गी पालन को रोजगार का माध्यम बना सकते हैं छोटे गाउं से लेकर महानगरों तक इसकी मांग लगातार बढ़ती जा रहे है यदि योजनाबत तरीके से मुर्गी पालन किया जाए तो कर्म खर्च में अधिक आयक की जा सकती है बस तक्निकी चीज़ों पर ध्यान देने की जुरूत है कभी-कभी लापरवाई के कारण इस वेवसाय से जुड़े लोगों को भारी हानी उठानी परती है इसलिए मुर्गी पालन में भेतर प्रबंदन पर जोड़ दें और इसके लिए कुछ बातों का ध्यान देना आवशक है जगा का चयन फॉर्म बनाते समय ये ध्यान दें कि ये गाउं या शहर से बहार मेन रोट से दूर हो पानी वो बिजली का परियाप विवस्ता हो फॉर्म हमेशा उंचाई वाले स्थान पर बनाए ताकि आसपास जल्ब जमाव न हो दो पोल्ट्री फॉर्म एक दूसरे के करीब न हो फॉर्म की लंबाई पूरुफ से पच्चिम हो ब्राइलर मुर्गी बेचने के लिए बजार भी हो फॉर्म निर्मान चिकन या चूजे की अच्छी बड़त और परियाप वजन पानी के लिए आरामदायक आवास और शेड की विवस्ता करना सबसे जरूरी काम है आवास निर्मान सस्ता हो इसके लिए स्तानी समान का भेतर तरीके से इस्तेमाल करें जैसे की बांस, मिट्टी, छपर आदी मद्दे में उचाई 12 फीट, वो साइड में 8 फीट हो चोड़ाई अधिक्तम 25 फीट हो तसर शेड का अंतर कम से कम 20 फीट होना चाहिए फर्ष पक्का होना चाहिए इसके इलावा जैविक शुरुक्षा के नियम का भी पालन होना चाहिए एक शेड में हमेशा एक ही ब्रीड के चूजे रखने चाहिए शेड के अंदर, बिजली के बल, मुर्गी दाना वो पानी के बरतन, पानी की टंकी की उचित विवस्ता होनी चाहिए दाने और पानी का बरतन प्रत्यक सोचूजों के लिए कम से कम 3 पानी और 3 दाने के बरतन होना बहुत ही आवश्यक है गाने और पानी के बर्तन आप manual या automatic किसी भी प्रकार का इस्तेमाल कर सकते हैं automatic वाले बर्तनों में pipe system होता है जिसने टंकी का पानी सीदे पानी के बर्तन में भर जाता है बुरादा या litr बुरादा या litr के लिए आप ब्लकडी का पाउडर, मुंगफली का छिलका या धान का छिलका उप्योग कर सकते हैं। चूजे आने से पहले लीटर की 3-4 इंच मोटी परत फर्ष पर विछाना आवशक है। लीटर पूरा नया होना चाहिए एवं उसमें किसी भी प्रकार का संत्रमन ना हो। ब्रूडिंग चूजों के सही प्रकार के विकास के लिए ब्रूडिंग सबसे ज़्यादा आवशक है। ब्रॉलर फार्म का पूरा व्यपार पूरे तरीके से ब्रूडिंग के उपर निर्भर करता है। चूजों को फॉर्म में भी जुरूत के अनुसार तापमान देना पड़ता है। ब्रूडिंग के लिए आपको नियमित रूप से बिजली की आवशकता होती है। गर्मी के महीने में प्रती चूजे को एक वाट की आवशकता होती है। जबकि सर्दियों के महीने में प्रती चूजे को दो वाट बिजली की आवशकता होती है। गर्मी के महीने में चार से पांच दिन ब्रूडिंग किया जाता है। और सर्दियों के महीने में ब्रूडिंग बारा से पंदरा दिन तक करना आवशक होता है। पीने का पानी ब्रॉलर मुर्गा एक किलो दाना खाने पर दो से तीन लिटर पानी पीता है। गर्मियों में पानी का पीना दोगना हो जाता है। पीने के पानी में bleaching powder का प्रेयोग करें। ब्रॉलर ब्रीट का चेयन अच्छी क्वालिटी वाले एक दिन के चूजे का चेयन किया जाना चाहिए चूजे के घर में पहुँचने से पहले की त्यारी पहले से इस्तेमाल के जारे पालकी को हटा दे और दूसरे समान की अच्छी तरह सफाई करे पालकी और पूरे पौल्टरी घर में सेनिटाइजर का छिटकाव करें अच्छे एजेंट की मदद से पौल्टरी होस में धुआ कराएं मुर्गी पालन में चारा प्रबंधन बहुत एहम है और साथ ही सबसे ज़्यादा खर्च भी इसी मद में होता है जो उत्पादन को भी प्रभावित करता है वेपसाइक मुर्गी पालन में अच्छे परिनाम के लिए चारा और चारे का कुशर प्रबंधन बहुत जरूरी है अगर इस मद में जरा से भी कमी रह गई तो चूजों को कई बिमारियां हो जाती है जिससे उत्पादन पुरी तर प्रभावित होता है यहां ये ध्यान देना बहुत जरूरी होता है कि जो चारा हम मोहिया करा रहे हैं वो सभी जरूरी पोशकतत यानि कार्बोहाइडरेट, वस्सा, प्रोटीन और विटामिन भी शामिल हो चारे के प्रकार प्री स्टार्टर, स्टार्टर और फिनिशर रोग नियंतरन और एहतियाद बिमारी रहित स्टॉक से शुरुआत बाड़े में चूजे को टीके दिलाएं बिना समुचित शुरक्षा उपायों के भारी विक्ति को पोल्टरी फर्म में ना आने दे शेट के बीतर घुसने की जगा पर पैर दोने और हाथ दोने की समुचित व्यवस्ता हो रोज साफ सुतर पानी की व्यवस्ता करे विशानू रानिकेत न्यू केसल रोग फर्म में मौजूद सभी चूजों को प्रभावित कर सकते हैं इससे सांस लेले में समस्या हाती है नाक से पानी गिरने लगता है और इसमें नवे से सो फिसेदी मृतुदर है शुरुआत में ही बचाव की टीके लगाएं तोक्टर के दुवारा हर सप्ताव इनकी जाँच करवाएं और समय समय पर ठीके लगाने से बिमारी और इंफेक्शन से बचाय जा सकता है जैव शुरक्षा उपाए इससे पॉल्ट्रिफ़ाम में फैलने वाले रोग को रोपने का इंतिदाम किया जा सकता है इसमें तीन महतुपून अंग है अलग करना, ट्रैफिक नियंतरन और सफाई व्यवस्ता मार्केटिंग सबसे अंत में सबसे एहम बात मार्केटिंग की है फ़ान की शुरुआत से पहले ही मार्केटिंग की योजना बना लेनी चाहिए एक सफल फार्मिंग के लिए अच्छी कोल्टिंग मार्केट और अच्छी केमत बेहत जुरूरी है एक और खास बात ये है कि भारत में कुछ तेहौर के दोरान चिकन की खपक काम हो जाती है इसलिए इस बात को भी ध्यान में रखकर उत्पादन किया जाना चाहिए तभी सफलता मिल पाएगी दोस्तों उमीद है हमारा वीडियो आपको जुरूर पसंद आया होगा हमें लाइक, कमेंट, शेर एन सब्सक्राइब करना ना मुले